Welcome to EDUCATIONAL INSIGHT. दोस्तों, उत्तर प्रदेश के माननीय यशस्वी मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ ने 18वीं विधानसभा में जनप्रतिनिधियों को दोस्तों संबोधित करते हुए, उद्बोधन देते हुए उन्हें ये नसीहत दिया है, उन्हें ये सलाह दिया है कि ठेका पट्टा ट्रांसफ़र पोस्टिंग से दूर रहना है। शालीनता और अनुशासित रहते हुए जो छवि बनती है वो अमिट होती है। तो दोस्तों, विधानसभा, विधानसभा परिषद का महामहिम राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी संयुक्त बैठक करेंगे। आने वाले समय में जो विधानसभा होगी वो ई टैबलेट के माध्यम से पूरी इलेक्ट्रॉनिकली अटेंडेंस को वेरीफाई करेगी। तो दोस्तों, देखते हैं माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ का उद्बोधन और किस रूप में उन्होंने नसीहत दी कि कैसे एक आदर्श विधायक बना जा सकता है, एक कैसे आदर्श जनप्रतिनिधि के रूप में जनता को सम्मोहित किया जा सकता है, कैसे उनका दिल जीता जा सकता है। माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ ने विधानसभा के सदस्यों को ठेके पट्टे और ट्रांसफर पोस्टिंग से दूर रहने की नसीहत दी है। उन्होंने कहा कि व्यक्ति की शालीनता और धैर्य उसे आगे बढ़ाते हैं, वहीं उसका उतावलापन, उद्दंडता, ठेके पट्टे व ट्रांसफर पोस्टिंग से अनुराग और हर एक मामले में हस्तक्षेप करने की आदत उसे नीचे लुढ़का देती है, चाहे संसद हो या विधानसभा। अच्छी छवि जीवन पर्यंत आपका साथ देगी, लेकिन यदि उस पर थोड़ी भी चोट लगी तो यह अभिशाप बन जाएगी। दोस्तों, 18वीं विधानसभा के सदस्यों के लिए आयोजित दो दिवसीय प्रबोधन कार्यक्रम को शनिवार को संबोधित करते हुए माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि नकारात्मकता किसी जनप्रतिनिधि को आगे नहीं बढ़ाती है। एक विधायक का उदाहरण देकर उन्होंने कहा कि वह हर मुद्दे पर धरना प्रदर्शन करते थे, लेकिन इस बार विधानसभा चुनाव में चौथे नंबर पर रहे। उन्होंने कहा कि विकास कार्यों में राजनीति को आड़े नहीं आने देना चाहिए। कुछ जनप्रतिनिधि न सिर्फ मंत्रियों से बल्कि विकास कार्यों से भी तटस्थता बना लेते हैं और जब चुनाव आता है तो उनके सामने संकट खड़ा हो जाता है। जनप्रतिनिधि यदि विकास योजनाओं से जुड़कर उन्हें आगे बढ़ाएँगे तो इसका श्रेय पाएँगे। सदस्यों को जातिवादी मानसिकता से ऊपर उठकर जन समस्याओं के निराकरण के लिए काम करने का भी उन्होंने मंत्र दिया। यह कहते हुए कि यदि प्रदेश में जातिवादी राजनीति होती तो वित्त मंत्री सुरेश कुमार खन्ना लगातार नौवीं बार और विधानसभा अध्यक्ष श्री सतीश महाना आठवीं बार चुनाव कैसे जीतते। और दोस्तों, विधानसभा में ई विधान लागू होने के बाद सदस्यों की हाजिरी उनकी मेज पर लगे टैबलेट के जरिए दर्ज होगी। ये नई बात हो रही है।
यूपी असेंबली सेशन 2022 की बात हो रही है कि यूपी में देश की पहली विधानसभा अब टैबलेट पर दर्ज होगी विधायकों की हाजिरी। योगी ने कहा कि आज राजनेता असम्मान और अविश्वास के प्रतीक बन गए हैं। सदन में हमारा आचरण और सक्रियता हमें विश्वास का प्रतीक बनाएगी। जन समस्याओं के निराकरण के लिए उन्होंने विधायकों से अत्यंत आग्रही होने की अपील की। इसी कड़ी में गोरखपुर के सांसद और फिर मुख्यमंत्री रहते हुए जापानी इंसेफ्लाइटिस के उन्मूलन के लिए किए गए प्रयासों का भी जिक्र किया। दोस्तों, बात जो महत्वपूर्ण है वो ये है कि ताकत का बेजा इस्तेमाल ना करें सदन की समितियां। माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी ने कहा कि विधानसभा की समितियों की भूमिका सलाहकार के तौर पर होती है। कई समितियां अधिकारियों को बुलाकर सीधे आदेश पारित कर देती हैं। समिति के सदस्य कोई भी ऐसा काम न करें जिससे संकट खड़ा हो। सदन की समितियां मिनी विधानसभा होती हैं, लेकिन उन्हें अपनी ताकत का बेजा इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। उन्होंने विधान परिषद और विधानसभा की समितियों की बैठकें भी मंगलवार और बुधवार को आयोजित करने का सुझाव दिया। आदर्श विधायकों को करे सम्मानित। माननीय मुख्यमंत्री जी ने विधायकों को जनता से नियमित संवाद करने के लिए प्रेरित किया। कहा कि जनता के सामने संबोधन से ही हमें सम्मोहन पैदा करते हैं। यही सम्मोहन वोट में बदलता है। सदस्यों को सदन में कम से कम शब्दों में अपनी बात को प्रभावशाली तरीके से रखने की सलाह दी। विधानसभा अध्यक्ष से अनुरोध किया कि सदन में सक्रिय और अच्छा आचरण करने वाले दो तीन आदर्श विधायकों को सम्मानित करने की भी व्यवस्था की जाए। दोस्तों, राष्ट्रपति 6 जून को दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को करेंगे संबोधित। माननीय मुख्यमंत्री जी ने सदस्यों को बताया कि 6 जून को विशेष सत्र में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद विधानमंडल के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को संबोधित करेंगे और अभ्यास से हो जाएंगे ई विधान में पारंगत। योगी जी ने कहा कि ई विधान लागू होने के बाद देश के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश की विधानसभा वैसे दिख रही है जैसी दिखनी चाहिए। ई विधान के तहत प्रत्येक सदस्य की मेज पर लगाया गया टेबलेट इस्तेमाल करने में उतना ही सरल है जितना कि आपका स्मार्टफोन। प्रशिक्षण के बाद आप इस पर हाथ आजमाएंगे तो ई विधान के सदन साथ सदन की कार्यवाही में भी पारंगत हो जाएंगे। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। ताकत का बेजा इस्तेमाल न करें, ऐसे माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा। और आने वाले समय में विधानसभा पूरी तरीके से अटेंडेंस के मामले में और कार्रवाई के मामले में पूरी तरीके से टैबलेट के माध्यम से परिचालित होगी। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.